Assalamu alaikum and welcome back. My name is Anas Hashim and today we are going to talk about asthma. Asthma जिसे हम Asthma या दमे का भी आ, नाम देते हैं, आज हम उसकी बात करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं डेफिनेशन से। Asthma कहते किसे हैं? क्रॉनिक इन्फ्लेमेटरी रिवर्सिबल bronchoconstriction. ये चार पांच लफ्ज़ लिखे हुए हैं जिनके हर लफ्ज़ का एक मतलब है। Chronic for a longer time, inflammatory कोई एक इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स हुआ है ड्यू टू इम्यून रिस्पॉन्स। ठीक है, इम्यून सिस्टम ने कोई एक रिस्पॉन्स किया है जिसकी वजह से इन्फ्लेमेशन हुई है। रिवर्सिबल यानी कि रिपीट होता है, ठीक है, ठीक भी हो जाता है और फिर वापस हो जाता है, यानी कि साइकिल चलती है इसकी। And bronchoconstriction, this is the main word. और bronchoconstriction की वजह से ही ये क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज में भी शामिल होता है। bronchoconstriction से हमें क्या या, बात याद आती है कि ब्रोंकियल वॉल जो है वो नैरो हो जाती है, और जब ब्रोंकियल वॉल नैरो हो जाती है तो उसकी वजह से क्या होता है, सांस लेने में मुश्किलात होती हैं। एक और इंपॉर्टेंट बात मैंने कही थी कि जब ब्रोंकियल वॉल जो है वो नैरो हो जाती है तो उसमें से क्या होता है, सीटियाँ बजना शुरू हो जाती हैं। ठीक है, आपको पता है ना, जब हम सीटी बजाते हैं तो एक पतली सी वॉल होती है जिसमें से हम जोर से एयर ब्लो करते हैं तो क्या होता है, wheezing साउंड प्रोड्यूस होता है। वही bronchoconstriction में होता है कि जब आपके पास नैरोइंग हो जाती है ब्रोंकियल वॉल की तो wheezing साउंड प्रोड्यूस हो जाता है। Asthma के करेक्टरिस्टिक्स अगर हम देखें तो पहला वर्ड आता है episodic, that is mostly in night और अर्ली मॉर्निंग। एपिसोडिक का मतलब क्या होगा? एपिसोडिक यानी कि कुछ टाइम के बाद, यानी कि कंटिन्यूस नहीं रहता। जब कोई स्टिमुलस आता है, जब कोई Allergic रिएक्शन होता है, तब ये रिएक्शन आपके पास Asthma में कन्वर्ट होता है। और एपिसोडिक की वजह से ही ये रिवर्सिबल है, यानी कि कोई स्टिमुलस बॉडी में आएगा, कोई तंग करने वाला बंदा आएगा या कोई चीज़ आएगी, Asthma का रिएक्शन होगा, जब वो चली जाएगी तो रिएक्शन खत्म हो जाएगा, यानी कि रिवर्सिबल है और एपिसोडिक है, और ज़्यादातर रात में और सुबह सुबह होता है। इसकी एक और करेक्टरिस्टिक है, इसमें है WBC साइन। अब what is WBC sign? WBC is wheezing, breathlessness and cough. तीन चीजें। wheezing मैंने बताया था क्योंकि bronchoconstriction है इसलिए, breathlessness क्योंकि नैरोइंग ऑफ वॉल हो रही है तो सांस लेने में और निकालने में मुश्किलात होगी, और cough, cough क्यों होता है? जब आपके पास इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स होगा तो किसी स्टिमुलस की वजह से हुआ है, यानी कि कोई फॉरेन बॉडी आई है, और जब फॉरेन बॉडी आती है तो क्या होता है, म्यूकस बनता है, और म्यूकस बनता है तो वो क्या करता है, उसको बाहर निकालने की कोशिश करता है और फिर cough होता है। तो इसलिए यहाँ पे cough भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब हम टाइप्स की बात करते हैं Asthma की तो दो मेन टाइप्स हैं, one is atopic and other is non atopic. Atopic asthma हम कहते हैं जो जेनेटिक हो और जिसमें Allergic रिएक्शंस मौजूद हो। अब जेनेटिक से क्या क्या मतलब, यानी कि फैमिलियल हो। आपने अगर Asthma के पेशेंट्स देखे हो, क्योंकि बहुत आम बीमारी है, तो ज़्यादातर जो होते हैं वो फैमिली में Asthma चल रहा होता है कि फादर को था, ग्रैंडफादर को था, तो बच्चे को भी है और उनके बच्चों को भी होता है। तो Asthma जो है वो फैमिलियल भी चलता है, यानी कि फैमिली के थ्रू चलता है, जेनेटिक है। दूसरा Allergic रिएक्शंस। अब क्योंकि जेनेटिकली है तो इसमें जो फैमिली में आपका बंदा है, यानी कि फॉर एग्जांपल फादर को हो सकता है कि पॉलन से एलर्जी हो, बेटे को हो सकता है स्मोक से हो, मिट्टी से हो, या फिर सर्दी से भी एलर्जी हो सकती है। ठीक है, तो इसमें क्या होता है, Allergic रिएक्शंस होते हैं, और Allergic रिएक्शंस की वजह से Asthma कैसे होता है, यानी कि bronchoconstriction कैसे होती है, वो बात है Pathogenesis की, जो कि हम जरूर करेंगे, बगैर Pathogenesis के तो हमारे कॉन्सेप्ट ही नहीं बनेगा। Next is non atopic type. Non atopic type जो है वो वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शंस की वजह से होती है ज़्यादातर, ठीक है, लेकिन इसकी Pathogenesis अभी तक सामने नहीं आई, लेकिन हम इसकी Pathogenesis पर फिर, फिर भी बात करेंगे, जो हमारी अंडरस्टैंडिंग है, जहां तक हमारे कॉन्सेप्ट्स बन सकते हैं। Pathogenesis अगर हम देखें कि Asthma में बेसिकली होता क्या है, तो एक लाइन में अगर मैं आपको समझाऊं तो Type 1 Hypersensitivity Reaction है इसमें। सिंपल सी बात है, इसमें Type 1 Hypersensitivity Reaction होता है। अगर आपको याद नहीं है तो मैं अभी बता देता हूं कि होता क्या है। बेसिकली स्टार्टिंग विथ इनहेल कर लिया कोई फॉरेन बॉडी, ठीक है, Atopic की बात हो रही है, Allergic रिएक्शन, कोई भी फॉरेन बॉडी हो सकती है। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी शख्स को पीनट से अगर एलर्जी है, ठीक है, अगर उसने पीनट इनहेल कर लिया, खा लिया, तो पीनट क्या होगा, फॉरेन बॉडी है, वो आपकी ब्रोंकियल वॉल में जाके क्या करेगा, ब्रोंकियल वॉल में लग जाएगा। तो सबसे पहला रिएक्शन क्या होगा, T helper 2 cells induce हो जाएंगे। टी हेल्पर 2 सेल्स कब इंड्यूस होते हैं, जब कोई फॉरेन बॉडी आती है। अगर आपको इम्यून सिस्टम का टॉपिक याद हो तो टी हेल्पर 1 सेल था और टी हेल्पर 2 सेल था। टी हेल्पर 1 सेल जो होते हैं वो किसी एंटीबॉडी की, वो किसी वायरल या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होते हैं। और टी हेल्पर 2 सेल्स कब होते हैं, जब कोई फॉरेन बॉडी आती है। टी हेल्पर 2 सेल्स और टी हेल्पर 1 सेल दोनों का ही काम क्या होता है, साइटोकाइन्स रिलीज करना, लेकिन दोनों के साइटोकाइन्स डिफरेंट होते हैं और दोनों का काम डिफरेंट होता है। टी हेल्पर 2 सेल्स के साइटोकाइन्स क्या करते हैं, वो रिलीज करते हैं इंटरल्यूकिन 4, इंटरल्यूकिन 5 और कभी कभार इंटरल्यूकिन 10 और 13 भी। लेकिन जो दो में इंटरल्यूकिन्स हैं वो है इंटरल्यूकिन 4 और इंटरल्यूकिन 5, जिसकी अभी, अभी हम बात करते हैं। इंटरल्यूकिन 4 जो है वो आगे जाके मजीद किसको रिलीज करवाएगा, आईजीई को, मीडिएट कर देगा आईजीई को, ठीक है। आईजीई अगर आपको याद हो तो हमने एंटीबॉडीज पढ़ी थी, आईजीजी, आईजीएम, आईजीए, आईजीडी, आईजीई, तो ये आईजीई एंटीबॉडी है, ठीक है। और अगर आपको थोड़ा और याद हो तो ये आईजीई एंटीबॉडी कहाँ जाके लगती थी, मास्ट सेल पे जाके लगती थी और वहां पे Allergic रिएक्शन करवाती थी, ठीक है, जो आगे आगे आपको नजर आएगा। दूसरी चीज इंटरल्यूकिन 5 जो कि ऑइजनोफिल्स को रिलीज करवाते हैं। अब वापस पीछे के टॉपिक्स पे अगर हम जाएं तो ऑइजनोफिल्स की मैंने एक खास बात बताई थी कि ये क्या करता है, रिएक्शन कहाँ पे Allergic रिएक्शंस में बहुत ज़्यादा पार्ट लेता है। किस तरह पार्ट लेता है, ऑइजनोफिल्स जो है वो रिलीज करवाएगा कुछ ऐसे एंजाइम्स, कुछ ऐसे आ, आपके पास रिलीज करवाएगा हिस्टामिन्स, ल्यूकोट्राइन्स, वो ल्यूकोट्राइन्स, हिस्टामिन, ब्रेडिकाइनिन, वो जाके क्या करेंगे, वो इन्फ्लेमेशन कॉज करेंगे। इन्फ्लेमेशन कैसे कॉज करेंगे, अगर मैं आपको यहाँ पे समझाऊं, अगर हमारे पास ये हमारी ब्रोंकियल वॉल है, ठीक है, ब्रोंकियल वॉल, और इसके पीछे हमारे पास क्या होता है, यहाँ पे सारी इसकी मेम्ब्रेन्स है, ठीक है, बेसमेंट मेम्ब्रेन आ गई, मसल्स आ गए, ठीक है, और पीछे हमारे पास यहाँ पे क्या गुजर रही होती थी, कैपिलरीज गुजर रही होती हैं, ठीक है, ये ब्लड कैपिलरीज हैं हमारी। ब्लड कैपिलरीज में क्या होता है, जब भी हिस्टामिन रिलीज होता है या फिर ल्यूकोट्राइन रिलीज होते हैं तो ये क्या करते हैं, ये जाके परमिएबिलिटी बढ़ा देते हैं, ठीक है, ये ब्लड वेसल्स की परमिएबिलिटी को बढ़ा देते हैं और वेजो डायलेशन कर देते हैं, यानी कि वेसल्स को डायलेट कर देते हैं, बढ़ा देते हैं। जब वेसल्स डायलेट जाती हैं तो ब्लड ज़्यादा तेज़ी से फ्लो होता है, जब ब्लड ज़्यादा तेज़ी से फ्लो होता है तो क्या होता है, एंटीबॉडीज आती हैं और वाइट ब्लड सेल्स आते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे वाइट ब्लड सेल्स का इनफ्लो क्या हो गया, बढ़ जाएगा, ठीक है, वाइट ब्लड सेल्स आना शुरू हो गए और वाइट ब्लड सेल्स आ जाएंगे। फिर इसके बाद और क्या आएगा, इसमें प्रोटीन लीक होगा। जब प्रोटीन लीक होगा तो क्या होगा, एडीमा होगा। जब एडीमा होगा तो क्या होगी, ब्रोंकियल वॉल क्या होगी, कॉन्स्ट्रिक्ट होना शुरू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि सराउंडिंग वेसल्स जो हैं वो बड़ी हो रही हैं, वेजोडायलेट कर रही हैं, एडीमा कर रही हैं, तो इसमें इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स हो रहा है। और इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स क्यों हो रहा है, क्योंकि इओसिनोफिल रिलीज करवा रहे हैं हिस्टामिन। आगे देखते हैं, आईजीई जो थे वो जाके बी सेल्स पे लगते हैं और बी सेल्स से क्या रिलीज करवाते हैं, एंटीबॉडीज, ठीक है। ये काम कब होता है, ये काम होता है री एक्सपोजर पे। री एक्सपोजर पे जब पहली दफा एक्सपोजर हुआ था, जब पहली दफा कोई फॉरेन बॉडी आती है तो सिर्फ आईजी आपके पास आईजीई बन जाते हैं, ठीक है। जब दूसरी दफा एक्सपोजर होता है तो आईजीई तेजी से बढ़ते हैं और जाके बी सेल्स पे अटैच हो जाते हैं उनके एफसी रिसेप्टर पे, ठीक है। एफसी रिसेप्टर पे अटैच होने के बाद एंटीबॉडीज बनाते हैं। एंटीबॉडीज बनाने के बाद और क्या करते हैं, आईजीई जाके मास्ट सेल्स पे लग जाते हैं और मास्ट सेल्स से क्या रिलीज करवाते हैं, हिस्टामिन और ल्यूकोट्राइन्स। यहाँ तीन ल्यूकोट्राइन्स इंपॉर्टेंट है, C, C four, D four, E four. Histamine हो, ल्यूकोट्राइन हो, ब्रेडिकाइनिन हो, इन सब का काम एक ही है, इन्फ्लेमेशन करवाना और वेजोडाइलेशन करवाना। वेजोडाइलेशन करवाएंगे, एंजियोजेनेसिस करवाएंगे, एंजियोजेनेसिस न्यू वेसल्स बनना शुरू हो जाएंगी, ठीक है। वाइट ब्लड सेल्स का इनफ्लो बढ़ जाएगा, वाइट ब्लड सेल्स का इनफ्लो बढ़ेगा तो क्या होगा, यहाँ पे इम्यून रिस्पॉन्स आएगा, एडीमा होगा, जो ब्रोंकियल वॉल है वो कॉन्स्ट्रिक्ट होगी, नैरोइंग होगी, सांस लेने में तकलीफ होगी, कफिंग होगी। साथ में एक और रिस्पॉन्स बनता है, जब भी आपके पास कोई एंटीबॉडी आती है तो क्या होता है, म्यूकस बनना शुरू हो जाता है। तो अब जो ब्रोंकियल वॉल का जो स्पेस रह गया है वो क्या रह गया है, बहुत नैरो रह गया है। तो ये आपके पास Pathogenesis होती है Atopic में। जब हम Non-Atopic देखते हैं तो Non-Atopic में वायरल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, और जब भी वायरल या बैक्टीरियल आता है तो वो क्या करता है, आपके पास टी हेल्पर सेल वन को भी इंड्यूस करता है, टू को भी इंड्यूस करता है, और वो क्या करेंगे, वो भी इन्फ्लेमेटरी रिस्पॉन्स करेंगे। तो इसके ऊपर स्टडीज अभी भी चल रही हैं, लेकिन बेसिकली कॉन्सेप्ट क्या है कि इन्फेक्शन इन्फ्लेमेशन को कॉज करेगा।
आगे बात करते हैं हम किसकी, क्लिनिकल फीचर्स, Diagnosis और treatment. बहुत आसान है। क्लिनिकल फीचर्स यानी कि क्लिनिकली हम क्या देखेंगे। सबसे पहले हमारे पास जो पेशेंट आएगा वो डिस्पनिया के साथ आएगा, यानी कि सांस लेने में उसे तकलीफ हो रही होगी। हो सकता है वो अपना सेंटेंस एक ही जुमले में कंप्लीट ना कर पाए। फॉर एग्जाम्पल वो बोले डॉक्टर साहब मैं ये लेकर आया हूँ, यानी कि वो पूरा सेंटेंस कंप्लीट ना कर सके। This is one of the sign. Productive cough is another sign, जिसमें कफ के साथ क्या है, म्यूकस आए, ठीक है। और म्यूकस क्यों आ रहा था, मैंने आपको कहा था कि फॉरेन बॉडी को निकालने के लिए आ रहा था। साथ में इन्फ्लेमेशन की वजह से जो डैमेज हुआ होगा ब्रोंकियल वॉल पे, उसके साथ भी जो चीज़ें आएंगी वो भी कफ में निकलेंगी। तो हमारे पास क्या क्या कफ में नजर आएगा, एक तो स्पाइरल शेप म्यूकस प्लग्स नजर आएंगे जिसे हम कर्शमैन स्पाइरल्स भी कहते हैं। दूसरा ऑइजनोफिल डिराइव्ड क्रिस्टल्स नजर आएंगे जिसे हम चारकट लेडन क्रिस्टल्स कहते हैं। ये वाली बात तो समझ आती है क्योंकि ऑइजनोफिल्स का हमने देखा था कि इनफ्लो बहुत बढ़ गया था ऑइजनोफिल्स का, ठीक है। लेकिन ये कर्शमैन स्पाइरल्स क्या होते हैं? कर्शमैन स्पाइरल्स कहते हैं जब आपके पास एपिथेलियम जो है ब्रोंकियल वॉल का, जब वो डैमेज होके टुकड़ों में निकलना शुरू हो जाए एज स्पाइरल्स, ठीक है, और वो कफ में आपको नजर आएगा, तो उसे हम कहते हैं कर्शमैन स्पाइरल्स, ठीक है। Diagnosis की अगर हम बात करें तो Diagnosis के लिए सबसे पहले पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो आपने CBC करवा लिया और पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट करवा लिया। पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट में हमने पढ़ा था सीओपीडी में क्या होता था, forced expiratory reserve volume for one second, यानी कि निकालना एक सेकेंड में क्या होता है, कम हो जाता है, यानी कि आप बहुत लंबा टाइम लेते हैं हवा को बाहर निकालने में, ठीक है। ऐसा ही होता था, इसमें भी यही होगा। लेकिन बाकी सीओपीडी को इसके साथ किस तरह डिफ्रेंशिएट करेंगे उसके लिए हम टेस्ट करते हैं FEV1। अच्छा, इसका भी एक ये वाली बात देख लें, जो FEV1 था वो गेट्स बेटर विद ब्रोंकोडायलेटर। जब हम Asthma के पेशेंट को ब्रोंकोडायलेटर देते हैं तो उसका FEV1 बेहतर हो जाता है, लेकिन ऐसा क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस या एम्फाइसीमा में नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वहां पे परमानेंट डैमेज हो जाता था ब्रोंकियल वॉल पे, उसको ब्रोंकी आप ब्रोंकोडायलेटर्स देखिए उसकी वॉल्स को खोल नहीं सकते, तो इस चीज से आप उसको डिफरेंशिएट कर सकते हैं, पहली चीज। दूसरा, आप Methacholine Challenge कर सकते हैं। मिथाकोलिन जो है वो एक ब्रोंको कॉन्स्ट्रिक्टर है। मिथाकोलिन का फर्क जो आपके क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस उन पे फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आपके पास Asthma के अंदर मिथाकोलिन का बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा। ये दो चीजें हो सकती हैं। CBC में हमें क्या मिलेगा? CBC में ऑब्वियसली हमें ऑइजनोफिलिया मिलेगा, ठीक है, ऑइजनोफिल्स बढ़े हुए होंगे। अब डायग्नोस हो गया, Asthma है, treatment कैसे करें? treatment करते हैं on the basis of stages, ठीक है। लेकिन क्योंकि वो एक मेडिसिन का टॉपिक है जिसके ऊपर अलग वीडियो बन सकती है तो उस पर मैं फिलहाल बात नहीं करूंगा, लेकिन मैं आपको ड्रग्स जरूर बताऊंगा कि कौन से ड्रग्स यूज किए जा सकते हैं और वो कैसे होगा वो आप खुद डिटेक्ट कर लेंगे आपकी प्रीवियस नॉलेज से, ठीक है। तो सबसे पहला ड्रग जो हम देते हैं, दो रिलीविंग ड्रग्स होते हैं। ये दो रिलीविंग ड्रग्स होते हैं, यानी कि अगर किसी को Asthma का अटैक आ रहा है, अगर किसी को Asthma का अटैक आएगा तो आप क्या देंगे, ऐसी, ऐसा ड्रग देंगे जो फॉरन एक्ट करे, उस ड्रग को कहते हैं शॉर्ट एक्टिंग, ठीक है, यानी कि फॉरन एक्ट करेगा।
बीटा एगोनिस्ट या फिर एंटीकोलिनर्जिक। और ये दोनों किस तरह होते हैं? आई यानी कि इनहेल्ड होते हैं। आपने देखा होगा कि Asthma के जो पेशेंट्स होते हैं वो पंप लेके घूमते हैं, तो उसमें SABA होती है। SABA यानी कि शॉर्ट एक्टिंग बीटा अगोनिस्ट, जिसके अंदर कौन से ड्रग्स मौजूद है? एल्ब्यूटेरॉल और टर्ब्यूटालाइन। ये दो ड्रग्स हैं, इंपॉर्टेंट है, याद रखने आपने, ठीक है। अच्छा, दूसरा ड्रग क्या होता है? शॉर्ट एक्टिंग एंटीकोलिनर्जिक में कौन सा होता है ड्रग? आइप्राट्रोपियम। अच्छा, ये बातें अगर आपको समझ नहीं आ रही तो ये भी मैं समझा देता हूँ कि ये वाले ड्रग्स कैसे यूजफुल हैं, ठीक है। आपने पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम मेरे ख्याल में इंटर में भी पढ़ा होगा, ठीक है, वो कोई मुश्किल टॉपिक नहीं है। हमने क्या पढ़ा था, जो आपकी ब्रोंकियल वॉल होती है, जब पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है यानी कि सुकून वाला, ठीक है, तो क्या होती है, ब्रोंकियल वॉल कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है, ठीक है, ब्रोंकियल वॉल कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है, करीब करीब आ जाती है। तो हमें क्या करना है, पैरासिम्पैथेटिक को नहीं लाना, हमें लाना किसको है, सिंपैथेटिक को, ताकि आपकी ब्रोंकियल वॉल क्या हो जाए, वाइड हो जाए, ना कि कॉन्स्ट्रिक्ट हो। ये पैरासिम्पैथेटिक में कॉन्स्ट्रिक्ट होती है, सिंपैथेटिक में वाइड हो जाती है, डायलेट हो जाती है। तो देखिए short acting beta agonist, beta और अल्फा कहाँ आते थे, सिंपैथेटिक में आते थे, और शॉर्ट एक्टिंग बीटा अगोनिस्ट यानी कि बीटा को यानी बीटा के काम करेगा, ठीक है, ये फौरन जाके बीटा अगोनिस्ट बीटा का काम करेगा। तो बीटा का काम कौन सा वाला है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम में क्या होगा, एल्ब्यूटेरॉल यूज करने से ब्रोंको डायलेशन होगी, यानी कि अगर किसी को Asthma का अटैक आ रहा है तो उसकी जो नाली है सांस की वो खोल देगा। दूसरी चीज शॉर्ट एक्टिंग एंटीकोलिनर्जिक, कोलिनर्जिक कहाँ रिसेप्टर्स होते हैं, पैरासिम्पैथेटिक में। तो अगर इसकी bronchoconstriction हो रही है तो कोलिनर्जिक देकर क्या कर सकते हैं, इसको रोक सकते हैं, रोका जा सकता है। तो यहाँ पे ये भी हेल्पफुल है। शॉर्ट एक्टिंग के अलावा एक और ड्रग्स होते हैं लॉन्ग एक्टिंग, ठीक है, आ, वो बिल्कुल इसी तरीके के होते हैं, लॉन्ग एक्टिंग बीटा अगोनिस्ट और लॉन्ग एक्टिंग एंटीकोलिनर्जिक। काम सेम है, लेकिन लॉन्ग एक्टिंग का मतलब देर तक काम करेंगे और देर से काम करेंगे, ठीक है। अब वो ड्रग्स कहाँ यूजफुल हैं, वो जाहिर है कि शॉर्ट एक्टिंग की तरह वो इमरजेंसी सिचुएशन में यूज़ नहीं करते, वो यूज़ होते हैं उन पेशेंट के लिए जिनके, जिनको रात में नाइट में Asthma के अटैक्स आते हैं, उनके लिए होता है। यानी फॉर एग्जांपल अभी यूज़ कर रहे हैं तो रात में उसका असर चलता रहेगा या फिर मॉर्निंग तक उसका असर चलता रहेगा। तो लॉन्ग एक्टिंग बीटा अगोनिस्ट और लॉन्ग एक्टिंग एंटीकोलिनर्जिक वहाँ यूज़ होते हैं। इसके अलावा अदर ड्रग्स कौन कौन से हैं, तो ICS, ल्यूकोट्राइन और Mast cell stabilizers. सबसे पहले बात करते हैं ICS यानी कि इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड। एक बात याद रखनी है कि स्टेरॉइड्स हमेशा वहां यूज होते हैं जहां इम्यून सिस्टम का रिस्पॉन्स रोकना हो, इम्यून सिस्टम को रोकना हो, का रिस्पॉन्स बंद करना हो। अब इसमें Asthma में कैसे यूज होगा, Asthma में हमने देखा था टी हेल्पर टू सेल्स से, टी हेल्पर टू सेल्स से इन्फ्लेमेशन हो रही थी जिसकी वजह से bronchoconstriction हो रही थी। तो हमें bronchoconstriction को रोकने के लिए टी हेल्पर टू सेल्स को रोकना पड़ेगा, यानी कि इम्यून सिस्टम के रिस्पॉन्स को रोकना है। तो उसके लिए हम क्या यूज कर सकते हैं, कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स, जिसमें मेन कॉर्टिकोस्टेरॉइड बेक्लोमीथासोन है जो कि लो डोज इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड है जिसे यूज किया जा सकता है, लेकिन प्रेफर्ड ड्रग चॉइस नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके फर्दर कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज्यादा हैं।
अदर हमारे पास है ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर एंटागोनिस्ट। ल्यूकोट्राइन अगर आपको याद हो तो C four, D four, E four leukotrienes क्या कर रहे थे कि परमिएबिलिटी बढ़ा रहे थे कैप-, अ, कैपिलरी, कैपिलरीज की, जिसकी वजह से क्या हो रहा था आपके पास, अ, bronchoconstriction हो जाती थी क्योंकि एडीमा हो जाता था। तो हमें ल्यूकोट्राइन्स को रोकना है, तो उसके लिए ल्यूकोट्राइन रिसेप्टर एंटेगनिस्ट यानी कि उसको रोकने वाला, तो उसमें कौन कौन से ड्रग्स हैं, मॉन्टीलुकास्ट और जाफिरलुकास्ट, आसान से नाम है, याद हो जाएंगे। इसके अलावा Mast cell stabilizer, अगर आपको याद हो तो मास्ट सेल Pathogenesis में हमने क्या पढ़ा था कि क्या करते हैं, हिस्टामिन रिलीज करते हैं, एंड अगेन वो क्या करेगा, bronchoconstriction करेगा और वेजो डायलेशन करेगा, एडीमा करेगा। तो हमें इसको भी रोकना है, तो उसको स्टेबलाइज करने के लिए क्रोमोलिन सोडियम और नीडोक्रोमिल, ये दो ड्रग्स यूज होते हैं जो कि मार्केट में बहुत इजीली अवेलेबल होते हैं। So that's all about the treatment of asthma and clinical features, और आपने Diagnosis भी पढ़ लिए। इससे पहले हमने पैथोफिजियोलॉजी की भी अच्छे से बात कर ली। So that's all about asthma and now we will going to talk about respiratory pathology, other diseases. Thank you for watching this video, please subscribe.